फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए वाईफाई स्टडी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एग्जाम वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to wifistudy.com. Changing the way of learning presents the Times of India vocabulary powered by Vocab24 app. So friends, जैसा कि आप सभी को पता है, हम अर्ली 2000 स्टूडेंट्स को दे रहे हैं 25% ऑफ। तो फ्रेंड्स जल्दी एनरोल कीजिए क्योंकि अभी 1200 बच्चे एनरोल हो चुके हैं ऑलरेडी। तो सिर्फ और सिर्फ 750 बच्चे बचे हैं जो कि एनरोल होने बाकी हैं इस ऑफर के अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ऐसी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप wifistudy.com/sc type कर सकते हैं और बैंकिंग वाले बच्चे /banking wifistudy.com/banking type करके कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। साथ में आप 7023333 675 पे भी कॉल कर सकते हैं और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। साथ में मेल भी कर सकते हैं support@wifistudy.com के ऊपर। सो फ्रेंड्स, देखते हैं आज का अपना पहला वर्ड क्या है, Hooligan. Hooligan आज का आपका पहला वर्ड है जो कि एक नाउन है जिसका मतलब है a violent young trouble maker, typically one of a gang, उपद्रवी। देखिए, तो ऐसे लोग जो कि बहुत ही वायलेंट होते हैं, ट्रबल क्रिएट करते हैं दूसरों के लिए, गैंग बना के चलते हैं, उनको अपन Hooligan कहते हैं। सिनोनिम देखिए, hoodlum, riot, vandal, ruffian, rowdy, trouble maker या फिर मॉन्स्टर। और एंटोनिम्स इसके कर्टियस या फिर वेल बिहेव। तो यहाँ पे आपके लिए जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ वर्ड इंपॉर्टेंट है वो ये दो वर्ड इंपॉर्टेंट है, ओके, और साथ में एंटोनिम्स में ये वर्ड इंपॉर्टेंट है। देखते हैं इसका example. A crowd of hooligan boys created a violent atmosphere in the town. यानी कि जो एक क्राउड था Hooligan बॉयज का, उपद्रवी बच्चों का, उन्होंने पूरा वायलेंट एटमॉस्फेयर क्रिएट कर दिया था टाउन के अंदर। अब देखते हैं इसकी ट्रिक, बहुत आसान ट्रिक है। होली के दिन बहुत सारे Hooligan घूमते हैं। तो देखिए, आपने देखा होगा फ्रेंड्स, होली के दिन कितने सारे ऐसे Hooligan लोग घूमते हैं। ओके, ये बहुत ही कॉमन सा एक सीन है जो कि होली के दिन आपको नजर आता है। कोई पुलिस नहीं होती है, कुछ भी नहीं होता है, सब लोग गैंग में घूमते हैं और दूसरों को हमेशा ट्रबल क्रिएट करते हैं। तो होली के दिन बहुत सारे Hooligan घूमते हैं। देखिए, होली Hooligan कितने सिमिलर हैं दोनों, और ये फिनोमिना आपने देखा भी है। इस तरीके से आप इस वर्ड को हमेशा के लिए याद कर सकते हैं कि होली के दिन बहुत सारे Hooligan घूमते हैं। Hooligan यानी कि उपद्रवी। नेक्स्ट अपना Fervor. Fervor एक नाउन है जिसका मतलब है इंटेंस एंड पैशनेट फीलिंग। तो अगर आपकी बहुत ही पैशनेट फीलिंग है, जोश है, आप में तीव्रता है, एंथुजियाज्म है, उसको अपन Fervor कहते हैं। सिनोनिम देखिए, ardour, enthusiasm, zeal, euphoria, rapture या फिर पैशन। और एंटोनिम्स है लेथर्जी, डिसइंटरेस्टेड या फिर डलनेस। तो यहाँ पे आपके लिए जो पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, ये दो तीन वर्ड पेपर में फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। देखते हैं इसका example. Every year Independence Day is celebrated with fervour. यानी कि हर साल स्वतंत्रता दिवस कैसे सेलिब्रेट करते हैं, जोश के साथ सेलिब्रेट करते हैं। रिलेटेड वर्ड देखते हैं, फर्वेंसी यानी कि जोश, फर्वेंट उत्साही, फर्वेंटली उत्साह से। और ओरिजिन कहाँ से है, लैटिन वर्ड से, Fervor से, जिसका मतलब टू बॉयल यानी कि जोश जगाना, उत्साह जगाना, तीव्रता पैदा करना।
अब देखते हैं इसकी ट्रिक। देखिए, पेरेंट्स अलाउ करते हैं फिरने को तो बहुत फर्वेंट फीलिंग आती है। तो अगर पेरेंट्स किसी को घूमने के लिए अलाउ कर देते हैं अगर आपको, तो कैसी फीलिंग आती है? बहुत जोशीली फीलिंग आती है। ओके, तो फिरने को अगर पेरेंट्स अलाउ कर देंगे तो कैसी फीलिंग आएगी? फर्वेंट फीलिंग आएगी। Fervor यानी कि बहुत ही ज़्यादा जोशीली तीव्रता वाली फीलिंग, पैशनेट फीलिंग। ओके, तो देखिए फिरने को अपन फर्वेंट से रिलेट कर सकते हैं और उसे याद कर सकते हैं। ठीक है, आपने देखा होगा कि आप कई बार घूमने के लिए पूछते होंगे, आपको मना कर देते होंगे, लेकिन जिस दिन आपको हाँ बोल देते हैं फिरने के लिए, इधर उधर फिरने के लिए, तो कैसी फीलिंग आती है? फर्वेंट फीलिंग आ जाती है, यानी कि बहुत ही पैशनेट फीलिंग आ जाती है। नेक्स्ट वर्ड अपना Elitist. Elitist एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब है डेमोन्स्ट्रेटिंग ए सुपीरियर एटीट्यूड और behaviour associated with an elite. Okay, तो इलीट क्लास जो अपन कहते हैं कि ये बहुत इलीट क्लास है, बहुत ही ज़्यादा हाई क्लास है, उसको अपन कहते हैं Elitist, उच्च वर्गवादी। सिनोनिम देखिए, हाईब्रो, सुपीरियर, पॉम्पस और एंटोनिम से लो ब्रो। तो ये पॉम्पस वर्ड पेपर में कई बार आता है, ठीक है, और इससे तो आप इसको अंदाजा लगा ही सकते हैं, हाई ब्रो और लो ब्रो दोनों ही वैसे अपोजिट है। देखते हैं इसका example. Because Anna is quite wealthy, she sends her children to the area's most elite school. यानी कि जो एना है वो काफ़ी वेल्दी है, अमीर है, इसीलिए वो अपने बच्चों को एरिया के सबसे उच्च वर्ग के स्कूल में भेजती है। इलीट यानी कि हाई क्लास। रिलेटेड वर्ड देखिए, इलीट यानी कि individual who viewed as a finest in a group और सोसाइटी। इलीट क्लास अपन ये वर्ड बहुत बार यूज करते हैं फ्रेंड्स कि ये लोग जो है इलीट क्लास के अंदर है। ओके, इलीट क्लास के अंदर ये होता है। तो देखिए इलीट वर्ड से ये जुड़ा हुआ है। इलीट क्लास के लोग कैसे होते हैं? Elitist होते हैं, यानी कि उच्च वर्गवादी होते हैं। तो इलीट क्लास से ही इलीट वर्ड आप याद कर सकते हैं, दोनों ही बहुत ही सिमिलर से वर्ड है कि ये बहुत कैसे हैं, इलीट क्लास है, यानी कि Elitist है। ओके, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड अपना Chafe. Chafe एक वर्ब है जिसका मतलब है बिकम और मेक अनॉयड और impatient because of a restriction और इनकन्वीनियंस। किसी से चिढ़ जाना, किसी को खींचना, बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट बन जाना, अनॉय कर देना, उसको अपन बोलते हैं Chafe. ओके, सेवन देखिए, be angry, be annoyed, be irritated, be incensed, be exasperated, be frustrated. Okay, और एंटोनिम्स क्या है? बी डिलाइटेड, बी प्लीजेंट या फिर बी हैप्पी। तो देखिए अगर कई बार ऐसा होता है कि आपसे कोई बहुत ज़्यादा बात कर रहा होता है, बार बार आपको इरिटेट कर रहा होता है, तो उसको अपन क्या कहते हैं कि Chafe हो गया मैं, Chafe हो गया यानी कि बहुत ज़्यादा चिढ़ गया हूँ, अब मुझे इरिटेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो कोई ज़्यादा इरिटेट करता है तो आप कैसे हो जाते हैं? Chafe हो जाते हैं। ओके, देखते हैं इसका example. Because Mary suffers from an anxiety disorder, she is prone to chafe about petty matters. Okay, तो जो मैरी है वो किससे सफ़र है, उसको किस चीज़ से सफ़र है, वो एंजाइटी डिसऑर्डर है उसको, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा प्रॉन है, बहुत जल्दी चिढ़ जाती है छोटे छोटे पिटी मैटर्स के साथ की वजह से।
अब वह फॉर्म देखिए, चेफ, चेफ्ड एंड चेफ। अब देखते हैं इसकी ट्रिक। कोई ज़्यादा चैट होता है तो चेफ लगता है। तो देखिए, तो कोई ऐसा पर्सन जो कि आपसे ज़्यादा चैट करता है, बहुत ज़्यादा बोले जा रहा है और आपको उसमें इंटरेस्ट नहीं है, तो आपको कैसा लगेगा? चेफ लगेगा। चेफ यानी कि आप बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाओगे। ओके, तो चैट को चेफ से वर्ड से अपन रिलेट कर रहे हैं, उसे याद कर रहे हैं। अगर आप इसको डेली में एक बार भी यूज़ करेंगे कहीं पर भी अगर डेली, तो आपको ये वर्ड ईजिली याद हो जाएगा कि अगर आपको कोई परेशान कर रहा है, चैट कर रहा है आपसे, ओके, चैट हो रहा है आपके, तो आप क्या बोलेंगे कि बहुत ज़्यादा चैट होता है तो चेफ लगता है। चेफ यानी कि बहुत ही इरिटेशन लगता है। नेक्स्ट वर्ड अपना Brute. Brute एक नाउन है जिसका मतलब है अनएलिवेंटली हार्श, तो निर्दयी या फिर कठोर। तो कोई ऐसा पर्सन जो कि बहुत ज़्यादा निर्दयी हो, बहुत ही कठोर हो, उसको अपन Brute कहते हैं। सिनोनिम देखिए, wanton, barbaric, brutal, heartless, inhuman या फिर सैडिस्टिक। तो यहाँ पे आपके लिए this word is very important. Antonym देखते हैं कंपैशनेट और गुड हार्टेड, ह्यूमन या फिर kind. Now let's the example. Since her ex-husband was being a brute, the woman struggled with sharing custody of the children with him. Okay, यानी कि जो उसका एक्स हस्बैंड था वो बहुत ही Brute, निर्दयी किस्म का आदमी था, इसलिए वुमेन को काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ा कस्टडी को शेयर करने के लिए अपने बच्चों को लेकर। अब देखते हैं ओरिजिन। लैटिन ब्रूटस वर्ड होता है, उससे इसका मीनिंग निकला है ब्रूटस यानी कि डल, स्टूपिड। ओके, देखते हैं इसके ट्रिक। ब्रूटल लोग ही Brute होते हैं। तो देखिए कितना आसानी से आप इसे याद कर सकते हैं। ब्रूटल वर्ड तो बहुत आसान है। ओके, ब्रूटल वर्ड देखिए इसके सिनोनिम में भी है। तो ब्रूटल वर्ड तो बहुत आसान है, जिसका मतलब सभी को पता होगा कि जो बहुत कठोर निर्दयी होता है उसको बोलते हैं। तो ब्रूटल से ही Brute अपन निकाल सकते हैं। ब्रूटल Brute में कोई अंतर नहीं है, दोनों ही सेम है। इस तरीके से अपन इसे आसानी से याद कर सकते हैं। Call off फ्रेजल वर्ब है, जिसका मतलब है तो कैंसिल करना, अबंडन करना, रद्द करना, स्थगित करना। तो देखिए ऑफ वर्ड से ही आप इसे याद कर सकते हैं। कॉल तो आपको पता है, कॉल यानी किसी को बुलाना, ऑफ यानी कि उस चीज को मना कर देना, बंद कर देना, कैंसिल कर देना। तो वही इसका मीनिंग है Call off यानी कि कोई चीज को कैंसिल कर देना। सिनोनिम भी वही है, कैंसिल, अबंडन, स्क्रैप या फिर मुतबॉल। और एंटोनिम से कंटिन्यू या फिर कीप। और एग्जांपल है the game was called off because of the rain, यानी कि गेम को स्थगित कर दिया गया क्योंकि रेन आ गई। वर्ब फॉर्म देखिए, कॉल्ड ऑफ, कॉल्ड ऑफ या फिर Call off. और ट्रिक देखिए, कॉल करके मीटिंग Call off की, मैंने कॉल करी और मीटिंग Call off की, यानी कि उसको रद्द कर दी। ओके, रद्द करना, इस तरीके से Call off का मतलब आप जान सकते हैं। Mire, Mire एक वर्ब है जिसका मतलब है involve someone or something in a difficult situation, फंसा रहना। तो किसी भी चीज के अंदर अगर आप फंस जाते हो, ओके, तो उसको अपन कहते हैं Mire. सिनोनिम देखिए, एंटेंगल, टैंगल अप, एम्ब्रॉयल या फिर एनमेश। और एंटोनिम से एक्सक्लूड, फ्री या फिर एंटेंगल। देखते हैं इसका example. Because the girl chose to become friends with a drug dealer, she now finds herself in a mire of suspicion. यानी कि जो गर्ल थी उसने क्या चूज किया था, दोस्त बनाना चूज किया था ड्रग डीलर को, इसीलिए अब वो फंस गई है किस चीज में, सस्पिशन में। वर्ब फॉर्म देखते हैं, mire, mired and mired. Related word क्या है, Mire यानी कि सिचुएशन और circumstance from which it is difficult to escape, ऐसी कोई कंडीशन में फंस जाना जहां से निकलना बड़ा ही मुश्किल हो।
देखते हैं इसकी ट्रिक, इनको हायर करके हम Mire हो गए हैं। तो देखिए इनको हायर करके हम कैसे हो गए हैं, Mire हो गए हैं। एक ये लेडी की एक कंपनी है, इन्होंने इस एम्प्लॉय को हायर किया है जो बहुत ज़्यादा स्टूपिड है। तो ये क्या बोल रही है कि यार मैं हायर करके क्या हो गई हूँ, Mire हो गई हूँ उनको, यानी कि फंस गई हूँ इनको हायर करके, क्योंकि इनके ऊपर एक एम्प्लॉय के ऊपर कई सारा आपको रिसोर्स लगाना होता है, कई सारी आपको उनसे टाइमिंग सेट करनी होती है, ओके, कई सारे आपको चीज़ें देख के आप हायर करते हो, तो काफ़ी एनर्जी कुल मिला के लगती है। लेकिन अगर आपको एनर्जी वेस्ट होती है तो बहुत बुरा लगता है। तो इनको हायर करके हम Mire करते हैं। हायर और Mire देखिए कितने ज़्यादा सिमिलर से वर्ड है। ओके, तो इनको हायर करके हम Mire हो गए हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा फंस गए हैं। ओके, फंस गए हैं, तो Mire और हायर इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड अपना Demonize. Demonize एक वर्ब है और इसका मतलब है मेक विकेड एंड थ्रेटनिंग, बुरा या फिर दृढ़ चरित्र वाला। ओके, तो कोई ऐसा पर्सन जो कि बहुत ही बुरा चरित्र है, जिसका बहुत ही इविल वाला माइंडेड है, उसको अपन Demonize कहते हैं। सिनोनिम देखते हैं, diabolize, portray wicked, portray evil, make devilish, और एंटोनिम्स है मेक एग्जॉल्ट, एग्रेंडाइज या फिर अपोथियोसाइज। ओके, तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो डेवलाइज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, बाद में बाकी एग्रेंडाइज इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दो वर्ड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखते हैं example, if people demonize someone they convince themselves that the person is evil. यानी कि अगर पीपल को लगता है किसी पर्सन ने किसी साथ में बुरा किया है, तो अपने आप को कन्विंस कर लेते हैं कि जो सामने वाला पर्सन है वही इविल है। ओके, इसीलिए मैंने उसके साथ बुरा किया है और सही किया है। वर्ब फॉर्म देखते हैं, demonize, demonized and demonized. Related word क्या है, डिमन, यानी कि ये इसका मतलब क्या है, इविल। ओके, तो डिमन यानी कि डिमॉन, डिमन आपने सुना होगा कई बार, ठीक है, तो डिमन वर्ड से Demonize आया है, तो दोनों कितने रिलेट करके आप आसानी से याद भी कर सकते हैं इसको। देखते हैं इसकी ट्रिक, ज़्यादा मनी होना कई लोग Demonize समझते हैं। तो देखिए मनी मनाइज, इस तरीके से अपन याद कर सकते हैं मनी को मनाइज से, कि अगर किसी के पास में ज़्यादा पैसा है तो लोग क्या समझते हैं कि Demonize पर्सन है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा बुरा पर्सन है, बहुत गलत तरीके से इसने पैसे कमाए हैं। तो इस तरीके से अपन याद कर सकते हैं कि ज़्यादा मनी होना कई लोग Demonize समझते हैं, Demonize यानी कि बहुत ही ज़्यादा बुरा। नेक्स्ट वर्ड अपना Secede. Secede एक वर्ब है जिसका मतलब है withdraw formally from membership from an organisation. तो अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से, किसी भी कंपनी से, किसी से जगह से अगर आप अलग होना चाहते हैं या हो जाते हैं तो उसको अपन Secede कहते हैं। देखते हैं इसके synonyms, withdraw, leave, quit, disaffiliate, drop out of. और एंटोनिम्स है ज्वाइन, मेंटेन, रिमेन या फिर स्टे। ओके, देखते हैं इसका example, the small island nation opted to secede from its mothering country and bear its own flag. यानी कि स्मॉल आइलैंड नेशन ने क्या किया, वो अलग होना पसंद किया अपनी जो मदरिंग कंट्री है उससे और अपना खुद का फ्लैग बना लिया। वर्ब फॉर्म देखते हैं Secede, seceded and seceded. और ओरिजिन कहाँ से फ्रेंड्स, लैटिन वर्ड से, सिसीडेड से। देखते हैं इसकी ट्रिक, बहुत आसान ट्रिक है। स्विमिंग नहीं आती तो सी से Secede करना ही अच्छा है। तो देखिए अगर आपको स्विमिंग नहीं आती है तो सी है ना, सी से अलग रहना ही अच्छा है, वरना आप क्या हो जाएगा, डूब जाओगे अगर आपको स्विमिंग नहीं आती है तो। मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर आपको स्विमिंग नहीं आती तो सी से Secede रहना ही अच्छा है, यानी कि सी से दूर रहना, अलग रहना ही अच्छा है। ओके, तो इस तरीके से आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। सी और Secede देखिए बहुत ज़्यादा सिमिलर से वर्ड है और आपको पता भी है कि अगर किसी को स्विमिंग नहीं आती तो सी से उसको अलग रहना चाहिए, यानी कि Secede रहना चाहिए। लास्ट वर्ड है आज का अपना Retreat. Retreat एक वर्ब है जिसका मतलब है एक्ट ऑफ मूविंग बैक और विथड्रॉइंग, पीछे हटना या फिर वापस जाना। सिनोनिम देखते हैं move back, withdraw, pulling back. और एंटोनिम्स है फॉलो, बी टेनेशियस या फिर कंटिन्यूटी। और यहाँ पे ये वर्ड इंपॉर्टेंट है tenacious. Now let's see the example. The major ordered his men to retreat when it became obvious that they were heavily outnumbered. यानी कि मेजर ने अपने आदमियों को क्या किया, पीछे हटने के लिए कहा, क्योंकि बहुत ज़्यादा ऑब्वियस हो गया था कि उनके जो नंबर है वो बहुत कम पड़ गए थे सामने वाले की कंपेयर में, वो आउट नंबर हो गए थे। वर्ब फॉर्म देखिए retreat, retreated and retreated. और ओरिजिन कहाँ से फ्रेंड्स, लैटिन वर्ड से ही है, इसका मतलब है पुल बैक। अब देखते हैं इसकी ट्रिक। बर्थडे ट्रीट मांगते हैं तो ये रिट्रीट हो जाते हैं। तो देखिए एक कोई लड़का है, ओके, तो उससे खुद दूसरों से वो तो बर्थडे ट्रीट मांगने में बहुत आगे रहता है, लेकिन जब उससे कोई बर्थडे ट्रीट मांगता है तो वो क्या करता है, Retreat करता है, यानी कि पीछे हट जाता है। ओके, तो इस तरीके से आप उसको आसानी से याद कर सकते हैं। ट्रीट को Retreat से रिलेट कर सकते हैं कि बर्थडे ट्रीट मांगते हैं तो ये पर्सन कैसे करते हैं, Retreat हो जाते हैं, यानी कि पीछे हट जाते हैं। सो फ्रेंड्स ये सारे आज के अपने वोकैब्स थे और अब अपन इनको वापस से एक बार रिवाइज करेंगे। आज का अपना पहला वर्ड था Hooligan. Hooligan का मतलब क्या था, उपद्रवी। होली के दिन बहुत सारे Hooligan घूमते हैं। पेरेंट्स अलाउ करते हैं फिरने को तो बहुत Fervor फीलिंग आती है, यानी कि बहुत ज़्यादा पैशनेट फीलिंग आती है। इलीट क्लास के लोग Elitist होते हैं, यानी कि उच्च वर्गवादी। कोई ज़्यादा चेक होता है तो Chafe लगता है, यानी कि बहुत ही इरिटेट लगता है। ब्रूटल लोग Brute होते हैं, यानी कि निर्दयी होते हैं। कॉल करके मीटिंग Call off की, रद्द करी। इनको हायर करके हम Mire हो गए हैं, यानी कि फंस गए हैं। ज़्यादा मनी होना कई लोग Demonize समझते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा बुरा समझ लेते हैं। स्विमिंग नहीं आती तो उसी से Secede रहना ही अच्छा है, यानी कि अलग रहना ही अच्छा है। और बर्थडे ट्रीट मांगते हैं तो ये Retreat हो जाते हैं, यानी कि पीछे हट जाते हैं। और देखते हैं friends question of the day. हमने आपसे मोस्ट सिमिलर सिनोनिम यानी कि हमने आपसे पूछा था फॉरवर्ड का, FROWARD का। इसका सही आंसर है कर्टरी। ओके, तो यानी कि किसी चीज़ का अपोजिट होना, ठीक है, उसको अपन कहते हैं फॉरवर्ड। और आज का देखते हैं क्वेश्चन ऑफ the day क्या है। आज हमने आपसे आज भी सिनोनिम पूछा है जो कि है लिवेंट, LEVANT। आपके सामने फ्रेंड्स चार ऑप्शंस हैं, आपको ट्राई करना है कौन सा वाला ऑप्शन मोस्ट सिमिलर या फिर इससे रिलेटेड है। अगर फ्रेंड्स आप गलत देंगे तो इस वर्ड को कभी नहीं भूल पाएंगे, क्योंकि आप गलत दिया है तो आप उसको अच्छे से अपने दिमाग के अंदर डाल लेंगे। ओके, तो ज़रूर ट्राई करिए इसका आंसर करने का। एंड फ्रेंड्स आपको कमेंट करके इसका आंसर देना है इस क्वेश्चन का। और देखते हैं ट्रिक बनाओ तो जाने। ओके, हमने आपसे रेटिन्यू की ट्रिक पूछी थी फ्रेंड्स, जो कि बहुत सारे अच्छे आंसर्स आए, जिसमें से नीरज कुमार जी ने कहा है पीएम मोदी ने कुछ लोगों को रिक्रूट करके रिटिन्यू करने के लिए, तो रिक्रूट किया क्या करने के लिए, रेटिन्यू करने के लिए, यानी कि साथ में काम करने के लिए।
ओके, तो रेटिन्यू मतलब वो होता है कि अगर कोई किसी का सहायक है, काम कर रहा है साथ में, किसी के अंडर काम कर रहा है, तो उसको अपन रेटिन्यू कहते हैं। तो रिक्रूट करके रेटिन्यू करने के लिए, यानी कि साथ में काम करने के लिए। कैलाश जी ने कहा है रितु ने न्यू ड्रेस पहनकर पूरे रेटिन्यू साथ घूमने गई। तो रितु ने नई ड्रेस खरीदी और दोस्तों के साथ यानी कि रेटिन्यू के साथ घूमने गई। तो रितु रेटिन्यू, ओके, इन्होंने भी बहुत अच्छी तरीके से रिलेट किया है फ्रेंड्स। तो ये दो तरीके हैं जिससे आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। और आज का जो वर्ड है वो है वाइलनेस, VILENESS। इसकी आपको ट्रिक बनानी है। ओके, और कमेंट करना है इस वीडियो के सेक्शन के अंदर। सो फ्रेंड्स, वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को अभी लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस ला करते हैं जो होते हैं शानदार, ज़बरदस्त, जिंदाबाद।